दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आधार कार्ड के बारे में, किस तरीके से Photoshop की मदद से हम आधार कार्ड को क्रॉप करने के बाद में प्रॉपर तरीके से स्मार्ट कार्ड साइज में प्रिंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप एक सीएससी यूजर हैं और अगर आपको अभी तक ये नहीं पता कि किस तरीके से Photoshop में Aadhar Card को प्रॉपर तरीके से क्रॉप किया जाता है, एडजस्ट किया जाता है, तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए कमाल की होने वाली है। अगर आप सीखना चाहते हैं कि Photoshop में किस तरीके से आधार कार्ड को एडजस्ट किया जाता है, क्रॉप किया जाता है, तो फ्रेंड्स वीडियो को Last तक देखना जरूरी है। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं Neeraj और स्वागत करता हूं आप सभी का आज की एक और शानदार वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स अगर आप इसी तरह की और भी नॉलेजफुल वीडियो देखना चाहते हैं और साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले आने वाली वीडियो की सबसे पहले। तो फ्रेंड्स अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने आधार कार्ड को Open करना है और इसके लिए आपके, आपके सिस्टम में, आपके पीसी में पहले से Photoshop आपके सिस्टम में इंस्टॉल होना ज़रूरी है। सबसे पहले आपको उस लोकेशन पर जाना है जिस लोकेशन पर आपने अपने आधार कार्ड को डाउनलोड करके रखा हुआ है। उस लोकेशन पर जाने के बाद में आपको माउस के राइट बटन को क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ओपन विथ का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप सभी को ऑप्शन देखने को मिल जाता है इमेज रेडी का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर ये ऑप्शन आप सभी के सिस्टम पे नहीं शो करता है तो मैं बता देता हूँ किस तरीके से ये आपके सिस्टम में शो करेगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है चूज़ अनदर ऐप का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सिस्टम में जो भी ब्राउज़र की लिस्ट होगी वो आप सभी के सामने Open हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको देख लेना है, अगर यहाँ पर भी नहीं आती है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है मोर ऐप का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अब टोटल सारी लिस्ट खुल करके आप सभी के सामने आ जाती है। तो यहाँ पर आपको किसी न किसी लोकेशन पर या कहीं ना कहीं आपको अप या डाउन में कहीं ना कहीं इमेज रेडी का आपको ऑप्शन जरूर मिल जाएगा। जैसा कि मुझे यहाँ पर दिख रहा है तो मैं इस पर क्लिक करने के बाद में ओके कर देता हूँ। यहाँ पर आपको सबसे पहले ध्यान देने वाली बात फ्रेंड्स ये है, आपको Photoshop में नहीं Open करना है, आपको इमेज रेडी में ही Open करना है। अब मैं ये भी बता देता हूँ कि इमेज रेडी आपको मिलेगा कैसे। अगर आपके सिस्टम में एडोब Photoshop पहले से इंस्टॉल है 7.0 का वर्जन, तो ये आपके सिस्टम में ऑटोमेटिक इंस्टॉल होता है। अब यहाँ पर मेरा ये Open हो रहा है, यहाँ पर पीडीएफ का पासवर्ड मांगा जा रहा है। आप सभी को पता होगा कि आधार कार्ड जो होता है वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है, तो यहाँ पर आपको जो उसका पासवर्ड होता है उसको यहाँ पर आप सभी को एंटर कर देना है। तो मैं यहाँ पर पासवर्ड को एंटर कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ओके का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अब यहाँ पर कुछ चीज़ें आप सभी से मांगी जाती हैं, यहाँ पर आपको इसको हटा करके यहाँ पर सिंपली 2000 कर देना है, उसके बाद ओके कर देना है। अब जैसे ही आप ओके करेंगे थोड़ा सा ये लोड लेगा, उसके बाद ये एडोब इमेज रेडी में आपका आधार कार्ड Open हो जाता है। तो मैं यहाँ पर वेट कर लेता हूँ थोड़ा सा जब तक ये Open होता है। Open होने के बाद में तब मैं आप सभी को बताऊंगा कि ये किस तरीके से आपको इसको Photoshop में लेकर जाना है।
इसकी साइज़ क्या रहती है, किस तरीके से हमें इसे क्रॉप करना है, किस तरीके से एडजस्ट करने के बाद में हम आधार कार्ड को स्मार्ट कार्ड के साइज़ में बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी ये मेरा ओपन हो चुका है। अब आपको यहाँ पर एक नीचे ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जो कि ये एडोब Photoshop का सिंबल है। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सभी इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अब यह ऑटोमेटिक इमेज रेडी से आपका Photoshop में कन्वर्ट हो जाता है और आपका जो आधार कार्ड होता है, जो ओपन होता है इमेज रेडी में पहले, वो ऑटोमेटिक एडोब Photoshop 7.0 में ऑटोमेटिक ये सेटल हो जाता है। अब जैसा कि आप सभी देखेंगे कि मेरा वहाँ से निकल के यहाँ पर आ चुका है। अब मैं बताता हूँ कि इसको किस तरीके से क्रॉप किया जाता है, किस तरीके से इसको हमें एडजस्ट करना है। अभी मेरा आधार कार्ड ओपन हो चुका है। अब हमें इसे क्रॉप करना है। क्रॉप करने से पहले फ्रेंड्स हम इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे कंट्रोल प्लस की मदद से। अब ये जूम हो चुका है। अब इसको हम क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के लिए हम क्रॉप टूल को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर साइज आप सभी को सेट कर लेनी है। यहाँ पर आप सभी को ध्यान देना है, आप सभी इस साइज को कहीं पर नोट डाउन भी कर सकते हैं या फिर इसको याद भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको विड्थ 6.6 इंच देनी है, हाइट आपको यहाँ पर 2.1 इंच देनी है। यहाँ पर जो रेसोल्यूशन है यहाँ पर आप सभी को 118 से 120 ही रखना है। उसके बाद यहाँ पर पिक्सल इंच यहाँ पर है और उसके बाद यहाँ पर पिक्सल सीएम है, तो यहाँ पर आपको पिक्सल सेंटीमीटर में ही रखना है। उसके बाद हम इसको क्रॉप कर लेंगे। यहाँ पर आपको क्रॉप अच्छे तरीके से करना है, कुछ ज़्यादा एरिया आपको नहीं सेलेक्ट करना है। आपको जो जिस एरिया में आधार कार्ड आप सभी को दिखाई दे रहा है उसी एरिया को सेलेक्ट करना है। उसके बाद एंटर कर देना है। अब ये मेरा क्रॉप हो चुका है। अब हम क्रॉप टूल को हटा देंगे। उस, उसके बाद इस टूल को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको दिखाई देता है कि डेट दिखा दिखाई दे रहा है। आपको इस डेट को सबसे पहले हटा देना है। हटाने के लिए आप यहाँ पर थोड़ा सा एरिया सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद इस टूल को हटा देंगे। अब आपको कंट्रोल सी करने के बाद में कंट्रोल भी कर देना है। अब यहाँ पर एक लेयर बन चुका है जो कि आप सभी देख सकते हैं। डेट के ऊपर जाने के बाद में डेट का ऑप्शन गायब हो जा रहा है। अब यहाँ पर आपको लेयर वाले ऑप्शन पे जाना है, थोड़ा सा नीचे चले आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देता है मर्ज विजुअल का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब ये यहाँ पर ये लेयर लॉक हो चुकी है। अब आपको फिर से इस टूल को सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो नाम वाला एरिया है आपको इसको इस तरीके से थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेना है, मतलब सॉरी यहाँ पर आपको थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेना है ताकि ये जो नाम वाला एरिया है आपको थोड़ा सा बड़ा बड़ा दिखाई दे, मतलब थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे। क्योंकि अगर जब आप इसको प्रिंट करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा छोटा दिखाई देता है, जिसकी वजह से इसको देखने में कम अच्छा लगता है। तो हम इसको सेलेक्ट करने के बाद में कंट्रोल टी करेंगे। उसके बाद इसको थोड़ा सा हम इस तरीके से एडजस्ट कर लेंगे ताकि ये प्रिंट होने के बाद में हमें सुनहरे अक्षरों में दिखाई दे। उसके बाद हमें फिर से इस टूल को सेलेक्ट करना है। उसके बाद अब जो बैक वाला एरिया है, मतलब एड्रेस वाला, इसी तरीके से सेम जो एड्रेस वाला एरिया है हम उसको भी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इस टूल को हटाने हटाने के बाद में कंट्रोल टी करेंगे। उसके बाद इसको थोड़ा सा हम लोग फिर से एडजस्ट कर लेंगे।
अभी थोड़ा सा ये भी बड़ा हो चुका है। उसके बाद अब फिर से हम इस टूल को हटा लेंगे। उसके बाद सेम तरीके से जैसे ये आधार नंबर वाला एरिया है, हम इसको भी ऐसे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इस टूल को हटाने के बाद में कंट्रोल टी के करने के बाद में हम इसको थोड़ा सा और एडजस्ट कर लेंगे ताकि थोड़ा सा आधार नंबर भी हमारा अच्छा दिखाई दे। और उसके बाद फिर से अब हम करेंगे, इसको एडजस्ट कर रहा हूँ पहले, थोड़ा सा आगे पीछे हो गया। हाँ, ये अभी आ चुका है अपने प्रॉपर स्थान पे। अब हम फिर से कंट्रोल सी करने के बाद में कंट्रोल we करेंगे। उसके बाद अब ये आधार नंबर की एक लेयर बन चुकी है, इसको हमें फिर से बैक वाले एरिया पर आकर के इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। तो अभी मैं एडजस्ट कर रहा हूँ। अभी एडजस्ट करने के बाद में आपको क्या करना है, फिर से इसको लॉक कर लेना है। अभी मेरा एडजस्ट हो चुका है लगभग, आप सभी को अपने हिसाब से इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद में आपको क्लिक करना है लेयर वाले ऑप्शन पे। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है मर्ज विजुअल का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अभी मेरा ये फिर से यहाँ पर लॉक हो चुका है। अब यहाँ पर एक काम और रह जाता है, आपको फ़ोटो को एडजस्ट करना है। तो यहाँ पर फिर से हम इस टूल को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो फोटो वाला एरिया है आपको सिर्फ उतना ही सेलेक्ट करना है। उसके बाद इस टूल को हटाने के बाद में कंट्रोल टी करेंगे। उसके बाद अपनी को फ़ोटो को थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद में एंटर कर देना है। अब यहाँ पर अगर आपकी फ़ोटो थोड़ा सा डार्क आती है या काली आती है, इस केस में आपको कंट्रोल एम की मदद से इसमें थोड़ा सा ब्राइटनेस डाल देना है। आप अपने अकॉर्डिंग फ़ोटो को एडजस्ट कर सकते हैं ताकि हमारी फ़ोटो भी थोड़ा हमें अच्छी दिखाई दे, क्योंकि बहुत सारे लोगों के आधार कार्ड में इस तरीके से हुआ है कि उनका आधार कार्ड डार्क आ चुका है। तो यहाँ पर आप सभी को इसको अच्छे से एडजस्ट करने के बाद में ओके कर देना है। अब फिर से इस टूल को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आने के बाद में हम कहीं पे भी क्लिक कर देंगे। अब ये पूरा का पूरा आधार कार्ड हमारा एडजस्ट हो चुका है। हमने क्रॉप भी कर लिया, एडजस्ट भी कर लिया, सारी चीज़ें हमारी यहाँ पर रेडी हो चुकी हैं। अब यहाँ पर मैं बताऊंगा आप सभी को किस तरीके से इसको प्रिंट करना है। अब यहाँ पर हम आएंगे Photoshop में। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है फाइल का, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक न्यू का ऑप्शन दिखाई देता है, हमें इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, ए फोर पेपर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ओके कर देना है। अगर आप सभी चाहें तो कंट्रोल एन की मदद से डायरेक्ट आप इस पेज को ओपन कर सकते हैं। उसके बाद पेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दोनों तरीके से दिखाया कि किस तरीके से हम कर सकते हैं। यहाँ पर अब मैं एक पेज को काट देता हूँ। उसके बाद हमें क्या करना है कि इस आधार कार्ड को, जिस आधार कार्ड को हमने एडजस्ट किया हुआ है, इसको हमें ला करके यहाँ पर इस वाले पेज पे छोड़ देना है। जैसे कि मैं अभी यहाँ पर ला करके इस तरीके से मैंने छोड़ दिया। अभी देखिए मेरा आधार कार्ड इस वाले पेज पर आ चुका है। अब हमें जाना है एडिट वाले ऑप्शन पे, क्योंकि हमें इस पर बॉर्डर लगानी है ताकि ये और भी अच्छा और भी सुंदर हमें दिखाई दे। तो यहाँ पर हमें स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे जाना है। फाइल एडिट में जाने के बाद में ओके कर देना है। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, कलर आप सभी को ब्लैक सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर विड्थ आपको फाइव पी एक्स करने के बाद में ओके कर देना है। अब यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं बॉर्डर भी आ चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे। अब ये हमारा पूरा प्रॉपर तरीके से सेट हो चुका है। अब हम इसको कट कर देते हैं।
तो फ्रेंड्स अब हमारा आधार कार्ड प्रिंट होने के लिए रेडी हो चुका है। अब हम यहाँ पर फाइल पर क्लिक करेंगे, उसके बाद प्रिंट विद प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अब यहाँ पर आप सभी को ध्यान देना है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है ताकि ये पूरे एरिया में प्रॉपर तरीके से फिट हो जाए। यहाँ पर हमें जाना है पेज सेटअप में। उसके बाद यहाँ पर हमें साइज को सेलेक्ट कर लेना है, पेपर साइज को। तो यहाँ पर हम ए फोर साइज ही सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हमने वहाँ पर ए फोर का ही न्यू टैब लिया हुआ था। यहाँ पर आप सभी को ध्यान देना है, उसी पेज को सेलेक्ट करना है जिस पेज का आपने टैब लिया हुआ है। ऑलमोस्ट आप सभी ए फोर पेपर पर ही निकालते हैं, इसीलिए मैंने ए फोर पेपर पर निकालना बताया है। तो मैं ओके कर देता हूँ। अभी पूरा इस तरीके से हमारा प्रिंट होने के बाद में इसी जगह पर हमारा आधार कार्ड आएगा। तो हम प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको अपना प्रिंटर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी प्रिंटर आप यूज़ करते हैं। तो मैंने, मैं यहाँ पर एल इकतीस दस प्रिंटर यूज़ करता हूँ, तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट है मेरा एल इकतीस दस पे। आप जो भी प्रिंटर यूज़ करते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद में आपको थोड़ा सा पेपर क्वालिटी को एडजस्ट कर लेना है और यहाँ पर साथ ही साथ डॉक्यूमेंट साइज को भी चेक करना है। उसके बाद अब मैं यहाँ पर पेपर साइज को थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, एब्सेंट कर देता हूँ। यहाँ पर क्वालिटी को मैं थोड़ा सा हाई कर देता हूँ स्टैंडर्ड से हटा करके। उसके बाद ओके कर देता हूँ। अब आपको अपने प्रिंटर को अपने पीसी या फिर अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद इस ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अभी मेरे पास प्रिंटर अवेलेबल नहीं है तो मैं इसको कट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये था पूरा कंप्लीट वीडियो कि किस तरीके से आप आधार कार्ड को Photoshop की मदद से प्रिंट कर सकते हैं। अब जैसे ही आप सभी प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो कुछ ही सेकंड में प्रिंटर की मदद से आपका आधार कार्ड प्रिंट करके निकाल दिया जाता है, बाहर कर दिया जाता है। उसके बाद आप उसको आसानी से लेमिनेट कर सकते हैं। जानकारी आप सभी को अच्छी लगे तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही साथ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो में कौन सा पार्ट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। साथ ही साथ अगर आप सभी का कोई सुझाव होता है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टाटा, जय हिंद।